सभी साथियों को मेरा एक बार फिर से प्यार भरा नमस्कार और Nirmal Sarish Vlogs में आपका स्वागत है। एक बार फिर से एक नया टॉपिक लेके। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है सुख, खुशी और आनंद। सुख, खुशी और आनंद तीनों एक जैसे लगते हैं। देखते हैं तीनों एक ही हैं या तीनों एक ही सिक्के के पहलू हैं या तीनों अलग-अलग हैं। मनुष्य, मनुष्य जो है वो इच्छाओं का पुतला है। मनुष्य का जो मतलब है वही है मन की प्रधानता हो जिसमें, जो मन को पहले रखता हो। और मन क्या चाहता है? हमेशा सदा सुख पाना चाहता है। और सुख पाने की मनुष्य में इतनी प्रबल इच्छा होती है कि वो उसके लिए कुछ भी कर सकता है। वो अपनी सुख प्राप्ति के लिए धर्म पर भी निर्भर हो सकता है, वो अपना सुख पाने के लिए आस्थाएं बदल सकता है, वो अपना सुख पाने के लिए अपनी परिस्थितियों में भी परिवर्तन कर सकता है। कहने का मतलब ये है कि मनुष्य की इच्छाएं इतनी बढ़ती चली जाती हैं, पहले उसे लगता है कि इतना सा हो जाए कितनी सुख मुझे मिलेगा, आ जाता है, थोड़ा और आता है, थोड़ा और आता है, थोड़ा और आता जाता है, लेकिन संतुष्टि नहीं मिल पाती है। क्यों? क्योंकि मानव ज़्यादा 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 पाने की लालसा में वो जो थोड़ा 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 आ रहा था वो भूल जाता है। वो समय भूल जाता है कि जब थोड़े में भी उसने गुजारा किया है। जब थोड़ा नहीं, मेरे ख्याल से जब थोड़ा था तो वो ज़्यादा सुखी था, लेकिन वो थोड़ा थोड़ा पाते पाते वो ज़्यादा में बदल गया। और अगर दो पलड़े हो ना कि ये पहले थोड़ा था तो सुख इतना था, ये जैसे जैसे बढ़ता चला गया सुख हमारा और कम होता चला गया। सारे साधन, सारी सीमाएं समाप्त हो जाती हैं, लेकिन हमारे अंदर वो जो सुख है वो नहीं मिलता। वास्तव में आदमी क्या सुखी होना चाहता है? नहीं, सुख के बाद उसको खुशी भी चाहिए, फिर खुशी के बाद आता है आनंद। जो मैंने शुरू में ही कहा कि तीनों एक जैसे लगते हैं, वास्तव में तीनों हैं नहीं एक जैसे।
हाँ, हो सकता है थोड़ा बहुत फ़र्क हो, लेकिन तीनों हैं नहीं एक जैसे। देखो, मैं स्पष्ट करती हूँ अपने जो विचार हैं उनसे जो मैं समझ पाई। सुख जो है वो हमें भौतिक वस्तुओं से मिलता है। भौतिक वस्तुएँ जैसे मान लो थोड़ा था, अब ज़्यादा बड़ा कमरा हो, ज़्यादा बड़ा घर हो, ज़्यादा बड़ा फ्लैट हो और बड़ी कोठी हो जाए, छोटी गाड़ी है इससे बड़ी गाड़ी हो जाए, इससे बड़ा और बड़ी गाड़ी हो जाए, और गहने हो जाएं, और अच्छे कपड़े हो जाएं, डिज़ाइनर कपड़े हो जाएं, है ना। ये सारी वस्तुएं जो हैं जिनको हम भौतिक सुख कहते हैं, ये वो है। और आदमी इन्हीं में सुख ढूंढना चाहता है। वास्तव में ये सब ऐश्वर्य की चीज़ें हैं। क्या जिनके पास नहीं है वो सोते नहीं हैं? और जिनके पास है उनको अच्छी नींद आती है? उल्टा है। <laughs> जिनके पास ये चीज़ें नहीं है वो आराम से सोते हैं। आते जाते मैं देखती हूँ कई बार, पहले तो टाइम नहीं होता था, अब 11 बजे के करीब वॉक के लिए निकलती हूँ। दिन में भी कई बार मार्केट जाते हैं सब्जी लेने, तो मैं रास्ते में देखती हूँ रिक्शा वाला रिक्शा को छाया में रोकता है, गद्दी और उस पे उसका मतलब बिस्तर नहीं होता, उस पे लेट जाता है और बहुत बढ़िया नींद उसको आ रही होती है, जो नींद शायद हमें लेटते ही गद्दों पे भी नहीं आती होगी। हमें का मतलब सब है, मैं, आप, हमारे जैसे बहुत सारे लोग हैं जो अच्छे अच्छे बिस्तरों पे, एसी कमरों में भी करवटें बदलते रहते हैं, सुख नहीं होता है ना। तो ये भौतिक सुख है। फिर आती है खुशी। खुशी जो जैसे जैसे सुख प्राप्त होते जाते हैं, खुशी गायब होती चली जाती है। उसका रीज़न है क्योंकि फिर हमारी इच्छाएं बढ़नी शुरू हो जाती हैं। अगर आदमी सुख चाहता है, देखो सुख चाहता है तो वो धर्म की तरफ भी मुड़ता है, वो अपने विचार, अपनी आस्थाएं भी बदलना शुरू कर देता है। लेकिन जैसे जैसे उसे ये भौतिक चीज़ें मिलती चली जाती हैं, सुख तो हो जाता है, गर्मी है, एसी चला लिया, कूलर लगे हैं, कमरे ठंडे हैं, और ठंड है तो कमरे गर्म हैं हमारे पास, आराम से रहते हैं, कुछ नहीं करना हमें, बॉडी जो है लथार्जिक हो जाती है क्योंकि सुख बहुत है। और वो जो शांति और वो जो खुशी है और वो जो आनंद है वो गायब हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि इन भौतिक चीज़ों में पड़ के हम वास्तविक खुशी को खो देते हैं। अब ये खुशी कहाँ खो जाती है? खुशी इन सभी वस्तुओं की तह में गुम हो जाती है, क्योंकि फिर हम भूल जाते हैं कि ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो कभी हैं और कभी नहीं। इनके साथ अपनी खुशी को मत जोड़ो कि ये हो जाएगा तो खुश हो जाएंगे, वो हो जाएगा तो खुश हो जाएगा। ये चीज़ें हमें खुशी देने वाली नहीं हैं। खुशी देगी, आनंद देगी, आनंद और चरम सीमा है। खुशी हमारे अंदर है, खुशी का एहसास हमारे अंदर होता है। इन सब भौतिक सुखों को पाने की लालसा में उस एहसास को हम छोड़ ही देते हैं और ये तब मिलेगी जब हम खुद महसूस करेंगे। एक छोटा सा बच्चा है, मैंने दो दिन पहले देखा, वैन से बच्चे उतर रहे थे, तो नटखट बच्चा नर्सरी या केजी ऐसे ही होगा, मम्मी आई नहीं थी तो मैं गेट पे ही खड़ी हुई थी, तो मैंने उसको कहा आजा बेटा अंदर, मम्मी नहीं आई। दूर से उसकी मम्मी दिख रही थी आते हुए, तो उसने देख लिया। रास्ते में ना छोटा सा पप्पी था, उसने फटाफट क्या किया, अपनी लंच बॉक्स खोला, उसमें से शायद वो खाना पूरा खा के नहीं आया था, उसमें जो बचा खुचा लंच था उसने उस पप्पी को खिला दिया और बड़ा खुश ताली मार रहा। मुझे उसी, उसकी खुशी देख के इतना अंदर से एक एहसास हुआ कि ये खुशी है। देखो, दो उसकी चीज़ें दूर हो गई, एक तो उसको मम्मी से डांट नहीं पड़ी, मम्मी खुश कि खाना खा या बच्चा मेरा। दूसरा, उस पपी को खिला के उसके मन में इतनी खुशी उमड़ी कि इससे ज़्यादा खुशी उसको कोई चीज़ दे नहीं सकती थी। ये है खुशी। ये छोटी-छोटी खुशियाँ हम भूल जाते हैं। किसी की हेल्प करते हैं, बहुत खुशी मिलती है। किसी से कुछ, कोई हमारे से सलाह लेने आया, हमने उसको कोई सलाह दे दी और उसका काम बन गया, बिगड़ता हुआ उसने हमें thanks बोला, उस दिन हमारा बहुत अच्छा जाता है। ये एक खुशी है। और देखो सबसे अच्छी खुशी, कुछ नहीं, घर गंदा लग रहा था, हम भी बड़े डिप्रेस से थे, कारण कुछ नहीं था, कारण अपने अंदर ही था कि जो डेली के काम करते करते निढाल हो गए, हर रोज़ यही, हर रोज़ यही। तो उससे क्या होता है, हमारे मन में कहीं गहरे बैठ जाता है, क्या मैं इसी काम के लिए हूँ? अब थोड़ा सा चेंज कर दो अपनी दैनिक चर्या को, थोड़ा सा हम चेंज कर देते हैं और चेंज करते ही हमारे अंदर एक नया, नई ऊर्जा या नई खुशी हमें अपने आप मिल जाती है। तो खुशी ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसे इधर उधर ढूंढते फिरो, भाई कीर्तन में जाएंगे तो खुश हो जाएंगे। वो एक क्षणिक खुशी होती है, एक क्षण के लिए आप खुश हो गए। वास्तविक खुशी हमारे अंदर है। अगर हम महसूस करें, छोटी-छोटी चीज़ों में महसूस कर सकते हैं। आज ये चीज़ यहाँ से यहाँ कर दी, कमरा बड़ा अच्छा लग रहा है, खुश। आज बेडरूम की चादर बदल दी तो भी खुश। ये भी तो छोटी-छोटी खुशियाँ हैं।
इन, इनको अपने अंदर जो संजो रखी हैं या किसी कारणवश हमने वो दबा दी हैं, उनको भी निकालें। यही खुशियाँ हैं। और आनंद है चरम सुख और खुशी को मिला के जो हमें प्राप्त होता है। हम स्पिरिचुअल या हम स्पिरिचुअलिटी की तरफ चले जाते हैं, हमारा जो ध्यान है वो ईश्वर की तरफ चला जाता है, धर्म की तरफ चला जाता है। कोई किसी धर्म को, कोई किसी, कोई किसी भगवान को, कोई किसी भगवान को, वो भी खुशी देता है। अभी जन्माष्टमी गई, कान्हा जी का जन्मदिन कितने खुश होके मनाया। आप मंदिरों में चले जाओ, कोई आपको मायूस नज़र ही नहीं आता है। ये ईश्वर की कृपा है कि मंदिर में जाते हैं, छोटे से कान्हा जी को झूला झुलाते हैं, इतने मस्त हो जाते हैं। और आजकल देखो चहल पहल, कान्हा जी का बर्थडे हो गया, अब आ गए हमारे गन्नू भैया, गणेश जी। गणेश जी की तैयारियाँ ज़ोरों शोरों से हो रही हैं, उनके छोटे-छोटे बंगले बन रहे हैं, उनमें गणेश जी को स्थापित किया जाएगा, पूजा अर्चना होगी। ये भी खुशी है, ये भी खुशी का एक तरीका है। और कितने सालों से हम ये करते आ रहे हैं, लेकिन हमारी आस्था, हमारा तन, हमारा मन, मस्तिष्क उसमें जुड़ जाता है और हमें वो करने से अपार आनंद की प्राप्ति होती है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि भगवान हमें परम आनंद दे सकते हैं और छोटी-छोटी चीज़ों को करके हम वो खुशी पा सकते हैं। अब मैंने देखा है, जैसे कई बार बिस्तर उबड़ खाबड़ सा पड़ा है, बच्चे उठ जाते हैं कमरे में, जैसे ही फिर आते हैं, अरे मम्मी कमरा अच्छा नहीं लग रहा। तो भाई तुम खुद करो उसको, एक दिन तुम अपना बिस्तर खुद बना लो, एक दिन तुम अपना कमरा खुद ठीक कर लो, उसके बाद जब अंदर आओगे तो तुम्हें अपार खुशी मिलेगी, आहा मम्मी आज मैंने अपना कमरा ठीक किया, देखो कितना अच्छा लग रहा है। तो ये छोटी-छोटी खुशियाँ हैं, अपने घर को बनाने की खुशियाँ, अपने आप को संवारने की खुशियाँ। तो तीन चीज़ें लगती एक जैसी हैं कि सुख, खुशी और आनंद, लेकिन तीनों की परिभाषाएँ अगर आप देखोगे तो बिल्कुल अलग-अलग हैं। ये जो चीज़ें हमें सुख देती हैं ये भौतिक चीज़ें हैं, ये हमें सुख, सुख देती हैं, शांति नहीं देती हैं। अगर हमें शांति देती तो मंदिरों में वो वीआईपी गेट कभी नहीं होता जो हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार देने के बाद प्रवेश कराता है कि आइए आप दर्शन कीजिए। वो लोग मंदिरों में दिखाई नहीं देते फिर, जिनके पास अतः धन धान्य हैं, वो नहीं मंदिरों में दिखाई देते। क्यों? उनको तो सुख मिल जाता फिर। लेकिन हमें मंदिरों में वो दिखाई देते हैं और वो स्पेशल प्रवेश द्वार से आते हैं, अपने धन धान्य का पूरा बखान करते हुए कि इतने दिए और फिर हमें मंदिरों के दर्शन हुए। आप कान्हा जी की नगरी चले जाओ, बांके बिहारी के लिए दर्शनों की लाइन लगी होती है। और मैंने देखा है जो पैसे दे के दर्शन देते हैं वो भी वहीं जाके खड़ा कर देते हैं। और मेहनत से दर्शन करो तो अपार खुशी होती है। अभी हम लोग गए बांके बिहारी में, दो तीन पंडित थे, उनका रोज़गार है, वहाँ पे कोई व्यवसाय नहीं है, उनका रोज़गार है, तो वो ये काम करते हैं। लेकिन ये हमें देखना है कि ईश्वर के दर्शन पाके हमें कैसा आनंद मिलता है। वो एक परम आनंद होता है, है ना। तो मैंने अपने विचारों को इस तरह से तोला कि भौतिक सामग्री तो सुख देती है, ऐश्वर्य है जी, बड़ा घर है, बड़े घर की मालकिन हूँ और घर में ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसको देख के आप एक पल दो पल मुस्कुरा सकते हो, अंदर वाली जो सुख और शांति है उसे नहीं पा सकते। उसको पाने के लिए हमें सुख के बाद खुशी तलाशनी ही पड़ेगी। लेकिन वो खुशी हमें कहीं बाहर नहीं मिलेगी, मिलेगी हमें अपने अंदर ही, और उसे हमें एहसास अपने मतलब अप, हमें अपने अंदर उसको फील करना होगा, तभी हम उस खुशी को पा सकते हैं। एक वो गाना है ना, गम और खुशी में फ़र्क ना महसूस हो जहाँ, है ना। यानी जब गम आए और खुशी आए उसमें ज़्यादा फ़र्क मत रखो, क्योंकि जब खुशी चली गई तो गम भी चला जाएगा। दोनों को एक साथ संजो। थोड़ी देर के लिए तो मन होता है, फिर हमने सारा दिन क्यों ख़राब करना। जब खुशी सुबह आई थी, शाम को चली गई तो गम भी आया है, वो भी चला जाएगा। ये सब क्षणिक चीज़ें होती हैं। इन सबको मन में और दिमाग में भरना अगर हम बंद कर दें और अपनी छोटी-छोटी, अपने परिवार की, अपने आसपास समाज की, अपने घर के आसपास की क्यारी में एक पौधा लगा दो तो भी इतनी खुशी हो जाती है। कई बार तो कोई नया पौधा लाए, क्यारी में लगा दिया, दो दिन बाद फूल भी खिल रहे हैं तो देख के खुशी हो जाती है। अपने हाथों से हमने कोई सब्जी का पौधा लगाया, उसमें से कुछ फल फूल आ रहे हैं, उसको देख के भी खुश हो जाते हैं। इसका मतलब है खुशी कोई ऐसी महंगी चीज़ नहीं है, लेकिन वो हमने कहीं अपने अंदर दबा दी है। उसको ढूंढो और खुद को भी खुश रखो और उस खुशी में अपने आप को अपने आसपास के वातावरण को एक इस तरह आनंदमय बना दो कि आपको लगे वाकई ही ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है खुशी को ढूंढना। तो ये मेरे अपने विचार थे। और आनंद तो देखो, भगवान के दर्शन करने जाओ, हाथ जोड़ो, उनकी प्रतिमा को देख के ही परम आनंद हो जाता है। आप मंदिर में जोत जगाते हो, दिया बाती करते हो, वो भी आनंद के क्षण होते हैं। अपने परिवार के सदस्यों के लिए हम खाना बनाते हैं, वो भी आनंद के क्षण हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर हम रसमय हो जाएं, एक जगह मैं पढ़ रही थी बुक में कि जो सुर में नहीं है वो असुर है, और जो ताल में नहीं है वो बेताल है। असुर और बेताल याद आ गए ना। तो कितनी अच्छी उसने ये एक बात कही कि इसीलिए हमेशा सुर में रहो, नहीं तो असुर <laughs> बन जाओगे, और ताल में रहो, नहीं तो बेताल कहलाओगे, है ना। तो सुर और ताल अपने ठीक रखो, किसी से ना उल्टा बोलो, ना किसी से दूसरा सुनो। सुना रहा है तो चुप हो जाओ, उसकी बात वो जाने और उसके कर्म वो जाने, है ना। तो ये थोड़ी बहुत बातें हैं जो अगर मैं भी और हम भी और सब भी अपनी ज़िंदगी में लाएं तो हो सकता है हम वो सुख और वो खुशी और वो आनंद अपने आप प्राप्त कर लें। इन्हीं भावों के साथ आज का ये ब्लॉग यहीं समाप्त करते हैं। आप भी खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, यही ज़िंदगी है, नहीं तो कुछ नहीं पता आज हम हैं कल कहाँ होंगे। ईश्वर को धन्यवाद करें कि उसने आज का दिन दिखाया और साथ में ये ब्लेसिंग्स ले कि आज का दिन दिखाया है तो इसे अच्छे से गुजार देना। So keep smiling, have a nice day and goodbye.